नमस्कार, जयतु Bharat GST and other laws discussion and analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
Comptroller and Auditor General of India, जिन्हें हिंदी में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कहते हैं, सी एंड ए जी, उनके बारे में आज के अंक में चर्चा करेंगे। सी एंड ए जी का जो पद है वह संवैधानिक पद है। इसके बारे में संविधान के आर्टिकल 148 के अंदर दर्शाया गया है। Comptroller and Auditor General of India को राष्ट्रपति अपने वारंट और सील के द्वारा नियुक्ति देंगे और उनको जिस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाया जाता है उसी प्रकार से और उन्हीं ग्राउंड पर हटाया जा सकता है, अर्थात यहाँ पर भी महाभियोग की कार्यवाही करके ही उनको हटा सकते हैं। जो Comptroller and Auditor General के पद पर नियुक्त होता है उस व्यक्ति को एक शपथ लेनी होती है, जो शपथ का प्रारूप कॉन्स्टिट्यूशन के थर्ड शेड्यूल में दिया हुआ है। Comptroller and Auditor General की वेतन तथा उनकी सर्विस की कंडीशंस पार्लियामेंट के द्वारा कानून से डिटरमिन्ड होगी। इस संदर्भ में पार्लियामेंट ने 1971 के अंदर Comptroller and Auditor General Duties, Powers and Conditions of Services Act 1971 pass किया है। उसके अंदर विस्तार से सी एंड ए जी की ड्यूटीज, पावर्स और सर्विस कंडीशंस के बारे में दर्शाया गया है। इसमें एक प्रोविजो यह है कि एक बार Comptroller and Auditor General की नियुक्ति हो जाए उसके बाद उनकी छुट्टियों से संबंधित, रिटायरमेंट की एज से संबंधित या पेंशन से संबंधित सर्विस कंडीशंस के अंदर उनको डिसएडवांटेजियस हो, उनको नुकसानदेह हो, इस प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकता। The Comptroller and Auditor General shall not be eligible for further office.
उन्हें भारत सरकार या किसी अन्य राज्य सरकार के अंतर्गत और कोई पद लेने का निवृत्ति के बाद में अधिकार नहीं होगा। ये जो सारी कंडीशंस हैं, वह इस प्रकार की है जिससे सी एंड एजी एक निष्पक्षतापूर्वक और निर्भीकता से अपने जिम्मेदारियों का निर्वहन कर सके। सी एंड एजी के तहत कार्य करने वाले Indian audits and accounts department के जो कर्मचारी हैं, उनकी सेवाओं की क्या शर्तें होंगी, यह प्रेसिडेंट निश्चित कर सकते हैं, लेकिन वह भी सी एंड एजी से कंसल्टेशन के बाद में। इसलिए आपने देखा होगा कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट ऑफ़ पर्सोनल है जो केंद्रीय कर्मचारियों के लिए कोई भी रूल्स फॉर्मुलेट करता है, जो सभी केंद्रीय कर्मचारियों को लागू होता हो, वहाँ लास्ट में एक लाइन लिखी होती है कि जहाँ तक यह Indian audit and accounts department के कर्मचारियों से संबंधित है, यह Comptroller एंड Auditor General से कंसल्टेशन के बाद में जारी किया गया है। बाकी सभी कर्मचारियों के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट स्वतः सेवा की शर्तों में संशोधन कर सकती है, लेकिन जो Indian audit and accounts department के जो भी कर्मचारी हैं, उनके लिए Comptroller एंड Auditor General से कंसल्टेशन करना आवश्यक है। The administrative expenses of the office of Comptroller and Auditor General including salaries, allowance and pension payable to or in respect of person serving in that office shall be charged upon the Consolidated Fund of India. जो सभी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस हैं और सैलरीज, अलाउंस और पेंशन है, वह कंसोलिडेटेड फंड ऑफ़ इंडिया पर चार्ज्ड माने जाएँगे। यह मैंने बजट के लेक्चर के अंदर बताया था कि जो expenses consolidated fund of India पर चार्ज्ड माने जाते हैं, उनके बारे में पार्लियामेंट में डिस्कशन तो हो सकता है, लेकिन उनके ऊपर वोटिंग नहीं हो सकती। और वोटिंग नहीं हो सकती तो जो वह एक्सपेंसेस हैं, उनमें कमी नहीं की जा सकती, पार्लियामेंट उन्हें कम नहीं कर सकता। अर्थात फाइनेंशियल पावर्स भी सी एंड एजी का इंडिपेंडेंस उसमें रहती है और पॉलिटिकल इंटरफियरेंस नहीं हो पाता। आर्टिकल 149 के अंदर यह दर्शाया गया है कि यूनियन और स्टेट्स के अकाउंट्स के बारे में कौन सी ड्यूटीज़ और कौन से powers Comptroller and Auditor General के होंगे, इसके बारे में पार्लियामेंट कानून से निर्धारित करेगी और जब तक इस प्रकार का कानून पास नहीं होता है, तब तक सी एंड एजी वही कार्य करेंगे जो Auditor General of India यह संविधान लागू होने से पहले डोमिनियन ऑफ इंडिया के लिए और प्रोविंसेस के लिए करते थे। इसी आर्टिकल 149 के अंतर्गत Comptroller and Auditor General Duties, Powers and Condition of Services Act 1971 pass किया गया है। जो यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट्स उनके अकाउंट्स किस फॉर्म में रखना है वह भी प्रेसिडेंट प्रिस्क्राइब करेंगे, लेकिन Comptroller and Auditor General की सलाह पर। यहाँ पर ये on the advice of word replace कर दिया, पहले यहाँ पर भी on the consultation of the Comptroller and Auditor General था। ऑडिट रिपोर्ट्स जो यूनियन अर्थात सेंट्रल गवर्नमेंट के जो अकाउंट्स हैं उनके बारे में report C and AG president को सबमिट करेंगे और प्रेसिडेंट उन्हें पार्लियामेंट के दोनों सदनों में रखने का कार्यवाही करेंगे। इसी प्रकार से किसी राज्य के जो अकाउंट्स हैं उनके ऊपर जो Comptroller and Auditor General की रिपोर्ट है वह वे राज्यपाल महोदय को प्रस्तुत करेंगे और राज्यपाल महोदय उस राज्य की विधानसभा में उस रिपोर्ट को रखवाने की कार्यवाही करेंगे। इस प्रकार से जो सी एंड एजी का पद है वह यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स उनके लिए एक ही है। स्टेट्स के लिए अलग सी एंड एजी और सेंट्रल के लिए अलग सी एंड एजी ऐसा नहीं है। दोनों ही सरकारों के लिए, राज्य सरकार और केंद्र सरकार, उनके लिए अकाउंट्स किस फॉर्म में होंगे, अकाउंट्स मेंटेन करना, उनका ऑडिट करना, ये कार्य सी एंड एजी करते हैं। Comptroller and Auditor General को यूनियन और स्टेट्स का अकाउंट्स भी मेंटेन करना है, ऑडिट भी करना है, एक्सपेंडिचर का भी ऑडिट करना है और जो रिसिप्ट्स है यूनियन और स्टेट्स की उनका भी ऑडिट करना है। हमारे पर्पस के लिए यह जो सेक्शन 16 है वह इंपॉर्टेंट है। यह audit of receipts of union और स्टेट्स के संदर्भ में है। It shall be the duty of the Comptroller and Auditor General to audit all receipts which are payable into the Consolidated Fund of India and of each state. यह सी एंड एजी की ड्यूटी होगी कि जो भी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के अंदर या कंसोलिडेटेड फंड ऑफ किसी भी राज्य के अंदर जो भी रिसिप्ट आती है उसका ऑडिट किया जाए।
And to satisfy himself that the rules and procedures in that behalf are designed to secure an effective check, और वह अपने आप को संतुष्ट करे कि जो रूल्स और प्रोसीजर्स बनाए गए हैं जिससे कि इफेक्टिव असेसमेंट, कलेक्शन और प्रॉपर एलोकेशन ऑफ रेवेन्यू प्राप्त हो जाए यूनियन को और स्टेट्स को, and are being duly observed and to make for this purpose such examination of the accounts as he thinks fit and report thereon. और उसके लिए उसे जो भी उचित लगे वह एग्जामिनेशन वो अकाउंट्स का कर सकते हैं और उसके ऊपर रिपोर्ट प्रस्तुत करनी है, जो रिपोर्ट बाद में president each house of parliament के समक्ष रखवाएँगे और गवर्नर स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर रखवाएँगे। इसी सेक्शन के अंतर्गत पहले सेंट्रल एक्साइज और सर्विस टैक्स का ऑडिट सी एंड एजी के अंतर्गत आने वाले ऑफिसर्स करते थे और अब GST के अंतर्गत भी ऑडिट इसी सेक्शन के अंतर्गत सी एंड एजी के ऑफिसर करेंगे। ऑडिट कई बार इसलिए भी आवश्यक हो जाता है कि जो व्यक्ति स्वयं कार्य करता है उसे अपनी गलती नहीं पता चलती, लेकिन यदि ऑडिट हो तो हमारी गलती हमें पता चल जाती है, जैसा इस केस में हो रहा है।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।